Hello friends, welcome to Arjun Education. आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ सर फ्रांसिस बेकन का लिखा एक और essay of marriage and single life. दोस्तों, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट एसे है और बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ के सिलेबस में एमए या बीए ऑनर्स या इस तरह से बहुत सारे कोर्सेज में ये प्रिस्क्राइब्ड है। तो अपने फ्रेंड्स की जो रिक्वेस्ट है उसके लिए मैं ये पोस्ट कर रही हूँ। सो, पहले बात करते हैं सर फ्रांसिस बेकन के बारे में। Sir Francis Bacon Elizabethan time के एक प्रोज राइटर थे। बेसिकली वो प्रोज लिखते थे, यानी कि उसने पोइट्री या ड्रामा जो उस टाइम के बहुत पॉपुलर फॉर्म्स थी उसमें उन्होंने नहीं लिखा, और वो प्रोज एसेज लिखते थे या ट्रिटाइज लिखते थे या बुक्स लिखते थे। और इनकी जो बुक्स होती थी वो मेजर सब्जेक्ट्स के बारे में होती थी, जैसे वर्ल्ड के बारे में, ब्रह्मांड के बारे में, दुनिया के बारे में। साइंटिफिकली वो चीज़ों को एनालाइज करते थे और रैशनलाइज करते थे और इस तरह से अपनी नॉलेज को वो दुनिया के साथ किताबों के रूप में शेयर करते थे। He was born in 1561 and died in 1626 और ये इंग्लैंड में ही रहे अपनी ज़िंदगी। वो एक लॉयर थे और एक साइंटिस्ट भी थे, अदरवाइज़ कोई ऐसा आर्ट नहीं था जो उनको नहीं आता था। uh, उन्होंने क्वीन एलिजाबेथ का अटॉर्नी जनरल के तौर पे, इंग्लैंड का अटॉर्नी जनरल के तौर पे भी काम किया और लॉर्ड चांसलर भी थे वो। आ, वो अलग बात है कि उनके ऊपर टाइम टाइम पे बहुत सारे ब्राइबरी के और अलग अलग तरह के बहुत चार्जेस भी लगे, तो शायद इसी तरह इसी वजह से ही उनको इंग्लैंड का wisest, brightest and meanest of mankind कहा गया है। इन्होंने ओवर फिफ्टी एसेज लिखे। चलिए अब हम अपने ऐसे की बात करते हैं। तो friends of marriage and single life, ये एक ऐसा टॉपिक है जो बहुत रेलेवेंट है, चाहे उन्होंने आज से 500 साल पहले लिखा, लेकिन 500 साल नहीं, सॉरी, ये मेरे ख्याल से कोई 400 साल पहले लिखा, 400 साल पहले लिखा, लेकिन ये आज भी उतना ही रेलेवेंट है जितना उस दौर में था, क्योंकि मैरिज एक बहुत ही रेलेवेंट टॉपिक है। हर इंसान तब भी शादी करता था, अब भी करता है, और शायद हज़ारों सालों बाद भी अगर हमारी सिविलाइजेशन रहती है तो वो शादी करेगा। इसलिए इसका रेलेवेंस आज के ज़माने में भी उतना ही है। बहरहाल उसने बात की है कि एक तरफ सिंगल आदमी है जो शादीशुदा नहीं है, जिसके बच्चे नहीं हैं, और दूसरी तरफ वो लेता है कि मैरिड आदमी जो शादीशुदा बाल बच्चेदार है। तो इन दोनों को उसने कंपेयर किया है, दोनों की लाइफ, लेकिन उसने कंपेयर जो किया है वो उनकी पर्सनल लाइफ को कंपेयर नहीं किया है, उनकी जो सोसाइटल या पब्लिक लाइफ है उनको कंपेयर किया है आपस में कि अगर इन लोगों के हाथ में किसी तरह की पावर आ जाती है, ताकत आ जाती है, या सोसाइटी का ये कुछ कर सकते हैं, तो दोनों में से आ, किस तरह का इंसान होगा कि वो मैरिड होगा या फिर वो सिंगल होगा तो वो सोसाइटी को किस तरह से अफेक्ट करेगा। अच्छे पहलू भी दिए हैं दोनों के, बुरे पहलू भी दिए हैं। किस पोस्ट पे कौन सा बंदा होगा तो वो अच्छे से काम कर पाएगा। तो ये और बहुत सारी और बातें जो इसके रेलेवेंट है वो उसने डिस्कस की है। तो चलिए हम देखते हैं किस तरह से उन्होंने इस टॉपिक को हैंडल किया है। तो जो मैरिड मैन है, जो बेकन अपना ऐसे शुरू करते हैं, वो कहते हैं जो मैरिड मैन है वो रिस्क लेने से घबराता है, क्योंकि वो मानता है कि उसके ऊपर उसकी फैमिली और बच्चों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और अगर उसे कुछ हो जाता है तो फिर उसकी फैमिली और बच्चों का क्या होगा। इसलिए बेकन पहले ही ये बात क्लियर कर देता है कि जो एडवेंचरस लाइफ है, जो बहुत एक रिस्क टेकिंग लाइफ है, वो मैरिड आदमी के लिए नहीं है। वो एक सिंगल आदमी ज़्यादा अच्छी तरह से एडवेंचरस लाइफ को लीड कर सकता है। और वो साथ में ये भी बात जोड़ देता है कि जो सिंगल बंदा है, जो चाइल्डलेस है, जिसके बाल बच्चे नहीं हैं, वो अगर उसके हाथ में पावर आती है, अगर वो पब्लिकली कुछ करना चाह, मतलब पब्लिक के लिए कुछ करना चाहता है, तो वो जो सिंगल आदमी होते हैं वो बेस्ट कर पाते हैं, क्योंकि उनके ऊपर कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती, उनकी जो अटेंशन है वो अनडिवाइडेड, वो जो भी काम करेगा उसकी तरफ जाएगी, वो बार बार उसका ध्यान भटकेगा नहीं कि ये मेरे बच्चों के लिए क्या होगा या मेरी जो वाइफ है उसको किस तरह से ये अफेक्ट करेगी। तो इसलिए वो कहता है कि जो बहुत ग्रेटेस्ट वर्क हुआ है सोसाइटी में आज तक, वो सिंगल या चाइल्डलेस आदमियों के द्वारा किया गया है। और जो बाल बच्चेदार आदमी है, जो मैरिड पर्सन है और जिसके बच्चे हैं, उसको सोसाइटी को बेटर बनाने में बड़ा इंटरेस्ट होता है। लेकिन और अगर कोई इस तरह की पोस्ट हो, कोई इस तरह का काम हो जिसमें सोसाइटी को बेटर बनाने का मौका मिले, तो वो काम एक मैरिड आदमी ज़्यादा अच्छे से कर पाता है, क्योंकि उसको ये इंटरेस्ट होता है कल को उसके बच्चे भी इसी सोसाइटी में यहाँ रहेंगे और वो अगर वो कुछ बेटरमेंट करेगा तो वो उनके हिस्से भी आएगी। तो उसको पर्सनली, क्योंकि वो बच्चों के साथ बहुत लगाव है, इसलिए वो बच्चे सोसाइटी के साथ लिंक हैं, तो वो सोसाइटी को बेटर बनाने में यकीन रखता है, क्योंकि फ्यूचर में उसके बच्चों को इस चीज़ का बेनिफिट मिलने वाला है। फिर वो बात करता है कि जो सेल्फ इंटरेस्ट है वो उन लोगों को गाइड करता है जो फ्यूचर के लिए इनडिफरेंट होते हैं, परवाह नहीं करते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि वो तो यहाँ होंगे नहीं, है ना, पता नहीं आज से बीस साल बाद अब कोई डिसीजन लेना है तो कोई आज से बीस साल बाद पता नहीं मैं यहाँ पे होऊँगा या नहीं होऊँगा। इसलिए जो सेल्फ इंटरेस्ट वाली बात है वो भी एक अलग तरह से रिएक्ट करती है। वो सिर्फ उन लोगों के लिए है जो फ्यूचर में यकीन रखते हैं और सोचते हैं कि मुझे इस चीज़ का या मेरे बच्चों को इस चीज़ का फ़ायदा मिलेगा। तो सेल्फ इंटरेस्ट भी सिंगल लोगों के लिए ज़्यादा वर्क नहीं करता। आ, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं दूसरी तरफ जो अपनी वाइफ को और बच्चों को सिर्फ एक फाइनेंशियल लाइबिलिटी समझते हैं। जैसे उनको लगता है कि वो सिर्फ मेरे ऊपर खर्चे हैं, जिम्मेदारियां हैं, तो जिनसे बचा जा सकता है। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं। और कुछ लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बड़े मूर्ख होते हैं और बहुत लालची भी होते हैं, ग्रीडी भी होते हैं, और ये बात कहने में वो फ़ख्र महसूस करते हैं कि उनके कोई बच्चे नहीं हैं, क्योंकि उनको लगता है इससे लोग समझेंगे कि हम बहुत ज़्यादा अमीर हैं, रिच हैं, क्योंकि मेरे बच्चे नहीं हैं और सारे के सारे पैसे और मेरे जो एसेट्स हैं वो मेरे ही हैं, वो बच्चों तक नहीं जाएंगे, इसलिए लोग समझेंगे कि मैं बहुत रिच हूँ, इसलिए मेरा ज़्यादा ख़र्चा नहीं है। लेकिन जो सिंगल रहने का बहुत एक कॉमन रीज़न है वो ये है कि जो आदमी सिंगल रहता है उसके मन में ये बात होती है कि अगर मैं शादी करूँगा तो मैं बंध जाऊँगा, मैं बाउंड हो जाऊँगा, इसलिए उनको अपनी फ्रीडम बहुत प्यारी होती है, तो वो शादी के बंधनों में बंधना नहीं चाहते। उनको लगता है कि उनकी फ्रीडम पे एक लगाम लग जाएगी, इसलिए लोग शादी ना करना पसंद करते हैं। तो यहाँ पे उसने डिफरेंट डिफरेंट रीजंस बताए हैं शादी ना करने के। और अब उसने बताया है कि एक जो सिंगल आदमी है उसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या हो सकते हैं। बेकन कहता है कि जो सिंगल आदमी है वो बेस्ट फ्रेंड होता है, बेटर मास्टर यानी कि बेटर मालिक होता है और अच्छा सर्वेंट होता है। फिर वही बात है, क्योंकि वो जो भी काम करता है वो अनडिवाइडेड अटेंशन से सिर्फ अपने लिए करता है। उसको ये नहीं होता कि मुझे जल्दी घर पहुंचना है, घर में मेरी बीवी मेरा वेट कर रही है, या मुझे बच्चों को कुछ ला के देना है, या बच्चे मुझे याद कर रहे होंगे। तो वो अनडिवाइडेड अटेंशन से मास्टर भी अच्छा बन सकता है, सर्वेंट भी अच्छा बन सकता है और फ्रेंड भी अच्छा बन सकता है। लेकिन वो हमेशा अच्छे सिटीजन्स नहीं होते, क्योंकि वो बगैर किसी रिस्पॉन्सिबिलिटी के रहते हैं, उनके रूट्स नहीं होते जो उनको बांध सके, ज़मीन से जोड़ सके। तो इसलिए वो अच्छे सिटीज़न नहीं होते, क्योंकि वो कभी भी देश छोड़ के जा सकते हैं, कभी भी। ऐसा कुछ नहीं है कि वो आ, क्योंकि उनके बीवी बच्चे यहाँ हैं, उन्हें यहीं पे सरवाइव करना है, तो ऐसा बहुत बार हो जाता है। तो वो कहता है कि वो अच्छे सर्वेंट, अच्छे मास्टर्स और अच्छे सर्वेंट तो अच्छे फ्रेंड्स तो बन सकते हैं, लेकिन वो अच्छे सिटीज़न नहीं बन सकते। वो देश के प्रति उनकी जो निष्ठा है और उनकी जो पैट्रियटिज्म की भावना है वो कम होती है, क्योंकि वो कभी भी देश छोड़ सकते हैं।
आगे उन्होंने ये बताया है कि एक जो डिफरेंट डिफरेंट प्रोफेशन में आ, क्या योगदान है मैरिज का और सिंगल रहने का। एक क्लर्जी मैन के लिए, जबकि ज़माने की बात बेकन कर रहा है, उस ज़माने में क्लर्जी मैन यानी कि जो पादरी होते थे, जो प्रीस्ट होते थे, उनका रुतबा राजा से भी बड़ा होता था। राजा भी उनसे पूछ के हर काम करता था। तो उन्होंने कहा है कि एक जो प्रीस्ट है उसको हमेशा सिंगल रहना चाहिए। अगर उसकी फैमिली होगी तो उसका सारा ध्यान और अफेक्शन अपनी फैमिली की तरफ लगी रहेगी और वो अपने जो लोग हैं जो उसके पास आते हैं, जिसको उसने उपदेश देना होता है, या जो लोग हैं उसके आसपास जिसको उसका उन, उन उनको जिसका ध्यान रखना होता है, तो वो नहीं कर पाएगा, उसका ध्यान अपनी फैमिली में रहेगा। इसलिए हम देखते हैं कि बहुत सारे जो फादर्स होते हैं वो प्रीस्ट होते हैं क्रिश्चियनिटी में, वो सिंगल होते हैं। फिर वो कहता है कि ये जो जज है, जज मैरिड हो या सिंगल हो तो इस बात पे कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि अगर वो करप्ट है तो वो करप्ट ही रहेगा। अगर वो चाहता है कि वो रिश्वत लेना चाहता है तो वो खुद रिश्वत सामने से नहीं लेगा, अपने लिए एक बंदा अपॉइंट कर लेगा जो उसके लिए ब्राइब लेने देने का काम करेगा। तो मेरे ख्याल से जो आज जो सोसाइटी की हालत है वो बेकन ने बहुत साल पहले बयां कर दी थी कि ऐसा आम आज हम सोसाइटीज़ में देख सकते हैं। तो वो कहता है कि ये जो एजेंट हैं जो रिश्वत लेते हैं ऐसे आदमियों के लिए, वो यहाँ पे उसने एक बड़ी बात कही है जो उस टाइम पे तो वैलिड थी, लेकिन आजकल मैं मान सकती हूँ कि ये ऑब्जेक्शनेबल है। उसने कहा है कि ऐसे जो एजेंट जो जजेस के लिए रिश्वत लेते हैं वो वाइफ्स से भी बुरे होते हैं। अदरवाइज़ उनको लगता है कि वाइफ ज़्यादा पैसे कमाने के लिए अपने हस्बैंड्स को कहती हैं तो वाइफ्स इस लिहाज से बुरी होती हैं, लेकिन जो एजेंट पैसे लेता है उसके बिहाफ पे तो वो वाइफ से भी बुरा है। तो ये बात ऑब्जेक्शनेबल है, लेकिन बहुत साल पहले बड़ी ऐसी बातें होती थी जो आज की सोसाइटी में वैलिड नहीं है। आगे वो बताता है कि जो मैरिज है वो सोल्जर्स के लिए अच्छी है, क्योंकि जब वो फाइट करते हैं, अगर अपनी फैमिली को याद रखते हैं तो उनको एक जीने की प्रेरणा मिलती है, तो इसलिए वो अच्छी फाइट कर सकते हैं, तो जिससे देश को फ़ायदा होता है। फिर उसने टर्किश सोल्जर्स की एग्जाम्पल दी है, जो टर्की के या तुर्की के सैनिक हैं, कि वो शादी करना पसंद नहीं करते, तो इसलिए बेकन ने कहा है कि वो बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं होते, उनको नीच और घटिया कहा है। और उसके पीछे रीज़न यही उसने ढूंढा है कि शायद वो शादीशुदा नहीं होते। उसने शायद नहीं लगाया है, मैं लगा रही हूँ, क्योंकि जो बेकन बात करता है वो बड़े एनालिसिस के साथ करता है। टर्किश सोल्जर शादी नहीं करते और वो घटिया होते हैं, वो बेस होते हैं, वो वल्गर होते हैं।
फिर उसने शादी के बारे में एक और अच्छी बात बताई है कि जो बच्चे हैं, बीवी हैं, वो इंसान की ज़िंदगी में एक तरह का डिसिप्लिन कायम करते हैं और उसे ज़्यादा इंसानियत की ओर लेके जाते हैं किसी इंसान को। ह्यूमैनिटेरियन फीलिंग, जो सॉफ्ट हार्टेडनेस होती है, अब जिसे, जिसके बच्चे नहीं हैं तो वो उस तरह की भावनाओं को कभी समझ नहीं सकता जिसके बच्चे हैं। वो उसका एक सॉफ्ट कॉर्नर हो जाएगा, उसे हर बच्चे में हो सकता है अपना बच्चा नज़र आए, वो किसी को ज़्यादा दुख नहीं दे सकता या किसी को ज़्यादा दुख लेते हुए देख नहीं सकता क्योंकि उसे अपनी फैमिली याद आ जाती है। तो जो फैमिली है उसका हमेशा एक ह्यूमैनिटेरियन इफ़ेक्ट होता है आदमी के ऊपर। एक सिंगल आदमी जो है वो चैरिटेबल होता है, वो बहुत दान भी कर सकता है क्योंकि उसके पास काफ़ी पैसे होते हैं, फैमिली पे पैसे नहीं वो ज़्यादा खर्चता क्योंकि उसकी फैमिली नहीं होती है। आ, लेकिन अदरवाइज़ वो एक क्रूअल किस्म का आदमी होने के उसके ज़्यादा चांसेस होते हैं। जो सिंगल आदमी है वो ज़्यादा क्रूअल होता है, वो ज़्यादा हार्ड हार्टेड होता है क्योंकि उसकी फैमिली नहीं है और इसलिए वो कुछ अफेक्शनेट फीलिंग्स जो हैं उसके मन में पनपने के चांसेस कम होते हैं। आगे उसने हस्बैंड्स और वाइफ बताए हैं कि कैटेगरीज क्या होती हैं। जो सीरियस बेंड ऑफ माइंड के इंसान होते हैं, जो गंभीर किस्म के इंसान होते हैं, वो बहुत कन्वेंशंस को मानने वाले होते हैं और कमिटेड होते हैं अपनी वाइफ्स के लिए। कन्वेंशनल जो परंपरागत तरीके से अपनी वाइफ को अपना सब कुछ समझते हैं। और यहाँ पे उसने यूलिसिस की एग्जांपल दी है। तो दोस्तों यूलिसिस एक ग्रीक हीरो था जो ट्रोजन वॉर में फ़ाइट किया था और अपनी वाइफ से बहुत साल तक, बीस साल तक वो दूर रहा था। तो लेकिन उसने उन बीस सालों में शादी नहीं की और वापस आके देखता है कि उसकी वाइफ ने भी शादी नहीं की। हालांकि उस टाइम पे ये बहुत कॉमन नहीं था। बहुत सारे सूटर्स, उसकी वाइफ जो थी पैनल उसका नाम था, बहुत सारे सूटर्स थे जो उससे शादी करना चाहते थे, लेकिन उसने अपने हस्बैंड के लिए और यूलिसिस ने अपनी वाइफ के लिए अपनी जो एक इंटेग्रिटी थी और अपनी एक कमिटमेंट बरकरार रखी और उन दोनों ने शादी नहीं की और एक दूसरे का वेट किया। फिर वो कहता है जो चेस्ट वाइफ्स होती हैं, जो पवित्र वाइफ्स होती हैं, उनको अपनी पवित्रता का बड़ा गुमान होता है और उन्हें ये लगता है कि हम बाकियों से बेटर हैं। और एक वाइफ जो ये सोचती है कि उसका हस्बैंड समझदार है तो वो अपने हस्बैंड के प्रति ज़्यादा लॉयल और ओबीडियंट होएगी, आज्ञाकारी होगी और वफादार वाइफ प्रूव होती है। अगर एक हस्बैंड जेलस है तो उसकी वाइफ उसे कभी भी समझदार नहीं समझेगी और वो कभी भी उसकी रिस्पेक्ट नहीं करेगी। यहाँ पे बहुत सारी अच्छी चीज़ें हैं जो बेकन ने हमें बताई हैं, जो आज भी हम इतनी ही बिल्कुल इसी तरह से ही हम इनको फॉलो कर सकते हैं। फिर ये बताया है कि मैरिज का डिफरेंट स्टेजेस ऑफ लाइफ पे क्या एक स्टेटस है। तो अगर जवानी में जो वाइफ है वो रोमांटिक लव का ऑब्जेक्ट होती है कि एक दूसरे की शक्ल देख के या एक दूसरे के प्यार के प्रति जो हैं वो दोनों अट्रैक्ट हो जाते हैं, तो वाइफ एक तरह से उसकी ब्यूटी और उसका जो यंग लव है वो मोटिवेशन हो सकता है। मिडल एजेस में एक दूसरे के साथी की ज़रूरत होती है एक, तो वो साथी बन सकती है। ओल्ड एज में वो एक नर्स की तरह अपने हस्बैंड का ख्याल रखती है। तो आदमी किसी भी एज में शादी करे उसको इसमें से फ़ायदा ही मिलता है। लेकिन फिर भी एक ग्रीक फ़िलासफ़र ने, उसका नाम नहीं दिया गया है यहाँ पे उसका, लेकिन हम ये समझ सकते हैं कि ये ग्रीक राइटर जो है वो थैलिस का रेफरेंस यहाँ पे दिया गया है। तो थैलिस ने यहाँ पे कहा है कि जो मैरिज करना है वो इतना अच्छा नहीं है। उसने क्वेश्चन किया है कि उसे ऐसा लगता है कि शादी करना किसी भी स्टेज पे ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। तो बेकन ने उसका जवाब दिया है कि हम किसी भी स्टेज पे शादी करें वो हमारे लिए हमेशा फ़ायदा ही लेके आती है। तो अब बताया है कि कुछ हस्बैंड्स जो बुरे होते हैं तो वाइफ्स अच्छी भी होती हैं, तो ऐसा भी हो जाता है। और वो कहता है कि जो बुरे हस्बैंड होते हैं ऑफन ज़्यादातर देखा जाता है कि उनकी वाइफ्स अच्छी होती हैं। वो इसलिए भी हो सकता है क्योंकि वो कभी-कभी अच्छा बिहेव करते हैं अपनी वाइफ्स के साथ, तो वाइफ्स उनको ज़्यादा अप्रिशिएट करती हैं जब वो अच्छे होते हैं। तो ये वो शो करते हैं तो वाइफ को बहुत अच्छा लगता है क्योंकि उसको अपने हस्बैंड के मिसकंडक्ट की आदत पड़ जाती है और जब वो अच्छा बिहेव करता है तो उसे प्राउड होता है इस बात पे। लेकिन इसके साथ ही साथ उसे अपनी पेशेंस का भी गुरूर हो जाता है उस वाइफ को। उसे लगता है कि जितनी मैं पेशेंट हूँ उतनी कोई और वाइफ शायद पेशेंट नहीं होगी। अगर एक औरत ने अपना जो हस्बैंड अपनी मर्ज़ी से चुना है, अपने वेल विशर्स की या पेरेंट्स की एडवाइस के बिना या उनके अगेंस्ट जाके उसने अपना हस्बैंड चुना है, तो वो बहुत अच्छा वाइफ अपनी अच्छी वाइफ बनने की कोशिश करेगी और हमेशा इररिस्पेक्टिव ऑफ रीज़न अनफेलिंगली अच्छी बनने की कोशिश करेगी अपने हस्बैंड की नज़रों में, क्योंकि उसे अपनी फैमिली की नज़रों में अपनी इज़्ज़त को बचाना है कि मैंने कोई गलत डिसीजन नहीं लिया है। तो इस तरह से बेकन ने एक बहुत ही अच्छे और बड़े क्रिस्पी अंदाज में मैरिड और सिंगल लाइफ के अलग-अलग तरह के प्रोज एंड कॉन्स बताए हैं और किस तरह से उसने मैरिज और सिंगुलर लाइफ की इस तरह से जैसे बताया जैसे कोई कोई एसेट्स और लाइबिलिटीज़ गिनाता है कि किसके कितने फ़ायदे हैं, किसके कितने कम फ़ायदे हैं, किस स्टेज पे किसका ज़्यादा फ़ायदा है, और उसने बहुत ही ऑब्जेक्टिविटी के साथ और बहुत रैशनैलिटी के साथ इन दोनों चीज़ों को हमारे सामने रखा है। तो कहीं कहीं वो जजमेंट भी पास करता है, क्योंकि ये उसका अपना स्टाइल है। वो उस टाइम पे उसे लगता था कि वो बहुत एक इंटेलिजेंट और उसको ऐसा मान भी मिलता था, तो वो समझने लग जाता है। तो वो एक जजमेंटल सा बिहेवियर करता है कि ऐसा ही है। पर ऑफ कोर्स हम हमेशा क्वेश्चन कर सकते हैं जो भी राइटर ने लिखा है, ये बेकन के अपने विचार हैं। तो वो यूटिलिटेरियन फिलॉसफी में यकीन रखता है, यानी कि वो इंडिविजुअलिटी पे स्ट्रेस करता है, कलेक्टिविटी पे स्ट्रेस नहीं करता। तो ये उसका लिखने का एक अपना अंदाज़ था। और ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ हमें सब्सक्राइब कीजिए और हमें फेसबुक पे भी फॉलो कीजिए और हमें कमेंट्स में ये लिख के बताइए कि आप और क्या देखना चाहते हैं। तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। Thank you.